महागणेशाय नमः। ओम गं गणपतये नमः। Ganpati uvacha astrology से मैं professor doctor A K Chaubey आप सभी मित्रों का अपने इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। मित्रों, नमस्कार। मित्रों, हाजिर हूँ मैं आपसे भी चर्चा आगे बढ़ाने के लिए। मेरे चर्चा का विषय क्या है? देखिए, चर्चा का विषय है, मैं चर्चा कर रहा था कि दिसंबर 2022 के लिए विभिन्न राशियों का राशिफल कैसा रहेगा। ये चर्चा करते करते अब मैं अगली राशि यानी वृश्चिक राशि पे आ गया। तो वृश्चिक राशि के लिए हम देखते हैं क्या हाल चाल है। देखिए, टेंथ हाउस जो है कर्म क्षेत्र में क्या है, कर्म क्षेत्र के स्वामी सूर्य हैं जो माह के पूर्वार्ध में लग्न में ही बैठे होंगे। स्कॉर्पियो के वृश्चिक राशि के लिए वृश्चिक राशि लग्न में है तो सूर्य जो है पंद्रह सोलह दिसंबर को हटेंगे वहाँ से, तो सोलह दिसंबर तक लग्न में बैठे होंगे और दसम भाव के स्वामी हैं वो। तो आपका क्या है, देखिए, अपने साथियों के साथ बर्ताव में अहम की भावना ना आ जाए, क्योंकि सूर्य स्वामी है, आपके लगन में बैठे हैं और सूर्य ही दस भाव के स्वामी है। तो जहाँ आप कार्य क्षेत्र में काम कर रहे हैं वहाँ आपकी जो है अपने साथियों में अहम की भावना, अहम ईगोइस्टिक ना हो जाए आपको, मैं मैं कुछ कर रहा हूँ, मैं बड़ा अच्छा काम कर रहा हूँ, मैं बड़ा कंपनी को तरक्की दिला रहा हूँ, मैं डिपार्टमेंट के अंदर अच्छा, तो अहम जहाँ आ जाएगा वहाँ पर आपके साथियों के साथ फिर संबंध बिगड़ जाएंगे। इसका ध्यान रखिएगा, आपके काम में विघ्न पड़ सकता है। तो अहम की भावना बताने दीजिए। माह के उत्तरार्ध में सूर्य जब देखिए सेकंड हाउस में आ जाएंगे, लग्न से निकल के धनभाव में आ जाएंगे सोलह दिसंबर के बाद से, तब तो इस स्थिति में सुधार हो जाएगा, क्योंकि सूर्य आगे धनभाव में, वरना पहले लग्न में थे। आपको सरकारी क्षेत्र से धन की प्राप्ति हो सकती है। धन भाव के सूर्य, धन भाव में बुध भी आ गए तीन दिसंबर को, धन भाव में शुक्र भी आ गए, तो ये वृश्चिक राशि के लिए धन भाव में तीर रही योग, यानी बुध और सूर्य और शुक्र, बुध आदित्य राजयोग, सूर्य का भी क्या कहने, धन भाव में तीन तीन के धन की वर्षा नहीं करेंगे तो क्या करेंगे। तो स्कॉर्पियो वालों, वृश्चिक राशि वालों, आपको देखिए सूर्य के धन भाव में आने से सरकारी क्षेत्र से लाभ मिलेगा, सरकार से धन प्राप्ति हो सकती है। सरकारी काम कर रहे हैं कोई अगर तो आपको धन मिलेगा, सरकारी नौकरी में तो आपको उच्च का लाभ होगा। तो भाई बहुत ज़बरदस्त है, सरकारी से आपको अच्छी प्रगति होगी, उन्नति की संभावना है, पद प्रतिष्ठा मान सम्मान मिलेगा आपको, सब कुछ प्राप्त हो जाएगा। देखिए धन का, धन की देखिए बारिश तो होगी, धन की बारिश में सूर्य का, बुध का और शुक्र का तीनों का योगदान रहेगा। और देखिए राहु कहाँ है आपके? राहु छठे भाव में है, तो राहु छठे भाव में बैठकर शत्रु हंता है, शत्रुओं को भगा रहे हैं। राहु महाराज कार्य क्षेत्र पर भी दृष्टि पड़ रही है तो शत्रुओं को सक्रिय नहीं होने देंगे, क्योंकि राहु की पंचम दृष्टि दसवें भाव पर पड़ रही है। तो राहु की पंचम भाव पर दृष्टि और सूर्य वहाँ के दस, दस राहु की दसम भाव पर मतलब जहाँ सिंह राशि दृष्टि पड़ रही है और सिंह राशि लग्न में है, सूर्य मतलब लग्न में है और बाद में धन भाव में आ गए, तो राहु की दृष्टि भी आपके कर्म कार्य क्षेत्र में अच्छा बल प्रदान कर रही है, शत्रुओं को तंग काम नहीं करने देगी। और देखिए शुक्र, बुध, सूर्य सब अच्छे धन भाव में शुरू में रहे, धन भाव में आएंगे ना, पहले तो लग्न में थे तो धन भाव में आ गए। और देखिए धन भाव और मंगल आपके कहाँ है? मंगल देखिए सप्तम भाव में, तो मंगल की दृष्टि लगन पर पड़ रही है, तो लगन में सूर्य, बुध, शुक्र, मंगल चार चार ग्रह भाई, क्या कहने। तो स्वास्थ्य तो बड़ा अच्छा रहेगा आपका, शरीर हृष्ट रहेगा, काया बड़ी निरोगी काया, स्वस्थ शरीर, पूरा महीना आपका स्वास्थ्य अच्छा बीतेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी भाई। और देखिए परिश्रम करें आप, क्यों परिश्रम भाव में शनि है, शनि तीसरे भाव में बैठे हैं तो शनि तो परिश्रम कराएंगे, जितना ज़्यादा परिश्रम करेंगे उतना ही आपको लाभ मिलेगा। तीसरे भाव में छोटे भाई बहनों से लाभ मिलेगा, यात्रा करेंगे वो लाभकारी होंगी, और जितना ज़्यादा परिश्रम करेंगे उतना ही शनि की कृपा मिलेगी आपको, उतना ही लाभ मिलेगा, बहुत ज़बरदस्त। और देखिए पंचम भाव में आपके कौन है? बृहस्पति, मीन राशि में पंचम भाव में बृहस्पति बैठे हैं। तो देखिए पंचम भाव से वो ग्यारहवें भाव को भी देख रहे हैं, जहाँ बुध की राशि है, कन्या राशि। बुध शुरू में धन भाव में थे, अच्छा, बुध शुरू में लग्न में थे, फिर धन भाव में आ गए, तो बुध धन भाव में आ गए, ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं, बृहस्पति की दृष्टि पड़ रही ग्यारहवें भाव पे, बल्ले बल्ले भाई लाभ ही लाभ है। लाभ का मतलब पैसा आना, तो भाई बुध के कारण, बृहस्पति के कारण आपको लाभ ही मिल रहा है। नौकरी से लाभ, व्यवसाय में लाभ, गुप्त धन की प्राप्ति, सब कुछ बढ़िया बढ़िया हो रहा है भाई। देखिए और पर खर्चे पर क्यों राहु की दृष्टि पड़ रही है बारहवें भाव पे, केतु बैठे हुए हैं, तो विदेश से लाभ मिलेगा लेकिन खर्चा भी होगा, तो खर्चे पर थोड़ा सा कंट्रोल रखिएगा, धन तो आपको खूब मिल ही रहा है।
आपके लग्नेश जो हैं मंगल के सेवेंथ हाउस में बकरी, मंगल जो है कहाँ है? सेवेंथ हाउस में। और सेवेंथ हाउस में शुक्र की राशि है। और शुक्र धन भाव में, शुरू में लग्न में थे, अपने राज देख रहे थे सप्तम भाव को, वृषभ राशि को। तो शुक्र की और पाँच दिसंबर को धन में आ गए वो। तो शुक्र की दृष्टि भी और मंगल पर, मंगल की दृष्टि शुक्र पर, यानी वृषभ राशि बैठी है जहाँ मंगल है तो मंगल सप्तम में बैठ करके जहाँ आपके जो बिज़नेस पार्टनर्स हैं उनका अच्छा सहयोग दिलाएगी। पार्टनर्स के साथ बिज़नेस करेंगे आप तो बिज़नेस अच्छा होगा। बिज़नेस में लाभ ही लाभ है। देखिए पंचम के मैंने बताया स्वामी बृहस्पति आपके प्रेम प्रसंगों में लाभ दे रहे हैं। प्रेमी आपका जो है निकट आएगा, संबंध मधुर बनेंगे और प्रेम विवाह तक हो सकता है। और परिवार भाव में मंगल, सप्तम भाव में मंगल है तो मंगल भी आपके मंगली तो बनाते हैं, थोड़ा क्रोध को शांत रखिएगा, बस क्रोध मत आने दीजिएगा तो अच्छा संबंध बीतेगा। वैवाहिक जीवन भी सप्तम में कुछ थोड़ा तनाव तो आएगा क्योंकि मंगल है, कोई गर्मी तो देंगे, लेकिन फिर भी सूर्य बुध शुक्र की सूर्य में दृष्टि रहेगी, सूर्य रहेंगे सोलह तक तो सूर्य की दृष्टि से भी गर्मी बढ़ सकती है। मंगल मंगल बैठे हैं और सूर्य की दृष्टि भी पड़ रही है। थोड़ा क्रोध को शांत रखिएगा तो बहुत अच्छा बीतेगा, और क्रोध आया आपको तो फिर जरा मुश्किल हो जाएगी भाई। तो देखिए सेवेंथ पर मंगल की दृष्टि, मतलब मंगल बैठे हैं और परिवार में भाव में और लगन पर दृष्टि जा रही है, तो लगन को तो बलवान करेंगे पर थोड़ा सा वातावरण गर्म कर देंगे आपका। सोलह दिसंबर के बाद से धन भाव में त्रिग्रह योग, तीन तीन ग्रह धन भाव में बैठ कर बहुत जबरदस्त योग बन रहा है। धन का लाभ, धन ही धन मिल रहा है। सोलह दिसंबर के बाद तो धन की बारिश हो रही है, आप बहुत जबरदस्त है भाई, धन की कोई समस्या नहीं आएगी। और संतान भाव के बृहस्पति संतान के साथ कोई समस्या नहीं आने देंगे, संतान की उन्नति कराएँगे, संतान को परीक्षा में अच्छे अंक से पास कराएँगे, संतान बहुत प्रगति करेगी और प्रेम प्रसंग भी आपके प्रगति करेंगे, सफलता मिलेगी। देखिए सेकंड हाउस पर मंगल की दृष्टि परिवार में थोड़ा तलखी पैदा कर सकती है। क्या मंगल की सेवन दृष्टि लगन पर पड़ रही थी, आठवीं दृष्टि सेकंड भाव में पड़ेगी, तो मंगल की दृष्टि पड़ रही है धन में, धन तो आएगा आएगा, लेकिन परिवार का भी तो दृष्टि है, वो तो परिवार में कुछ समस्या पैदा करेगी, थोड़ी तलखी आ जाएगी, मानसिक तनाव तनाव आ जाएगा, परिवार में थोड़ा अच्छा वातावरण गड़बड़ हो जाएगा। और शनि की तृतीय भाव में बैठकर से शनि की जो दृष्टि पड़ रही है, तीसरी दृष्टि बृहस्पति पे, और बारहवें भाव को बृहस्पति मीन राशि की है तो शनि बृहस्पति को बलवान करेंगे। बृहस्पति बलवान हुए, संतान को ज़्यादा लाभ होगा, प्रेम प्रसंगों में लाभ होगा अच्छा रहेगा। तो देखिए, शिक्षा के क्षेत्र में जो जातक बहुत अच्छा करेगा, वो बृहस्पति बैठे हैं, शनि की दृष्टि पड़ रही है। तो शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा प्रेम प्रसंगों में अच्छा संतान को अच्छा। राहु केतु शनि का बारहवें घर पर प्रभाव जो है विदेशों से संबंध तो बढ़ाएगा, नौकरी बढ़ाएगा, व्यापार बढ़ाएगा, विदेशों से लाभ दिलाएगा, लेकिन खर्चा भी होगा। विदेशी यात्रा होंगी, सब लाभदायक होंगी, पर खर्चा भी होगा। तो देखिए, अब मैं आपको उपाय कुछ बता दूं कि अगर आप फिर भी और अच्छा चाहते हैं तो उपाय के लिए क्या करें कि मंगल को हनुमान जी की विशेष पूजा, हनुमान चालीसा का पाठ करें और शनि के लिए चींटियों को आटा खिलाएं तो लाभ ही लाभ रहेगा। क्योंकि मंगल तो आपके स्वामी है स्कॉर्पियो के, इसलिए मंगल को हनुमान चालीसा का पाठ तो निरंतर कीजिए भाई, और शनि को भी थोड़ा खुश रखिए, बस बहुत बढ़िया बढ़िया रहेगा। तो मैं तो यहाँ से मैं विदा लूँगा। नमस्कार।